अब आपको बताएं कि कुछ दिन पहले कांग्रेस से बागी हुए राजपाल सिंह को भाजपा ने टिकट देकर झबरेड़ा विधानसभा से प्रत्याशी बनाया है, जबकि 2017 में भाजपा से विधायक बने देशराज कर्णवाल को इस बार टिकट नहीं दिया गया है। झबरेड़ा विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी राजपाल सिंह से हमारे संवाददाता उपेंद्र सिंह राणा ने बातचीत की है, आपको सुनवाते हैं।
2022 के विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है और सभी प्रत्याशी अब मैदान में उतरे हुए हैं। तमाम जगहों पर जिस प्रकार से जो है प्रत्याशी अब मैदान में उतरे हुए हैं, अब टिकट भी फाइनल हो चुका है। और अभी हम जिस प्रकार से झबरेड़ा विधानसभा में हैं, यहाँ पर भाजपा के प्रत्याशी राजपाल जी हमारे साथ मौजूद हैं। क्या लगता है सर, कितनी तैयारी पहले तो झबरेड़ा विधानसभा में, क्योंकि कांग्रेस से अब भाजपा में आप आए हैं, एंट्री आपने कर चुके हैं, नॉमिनेशन हो चुका है, तैयारी कितनी है अब?
देखिए, सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं को कि उन्होंने मुझे यहां पर प्रत्याशी बनाकर विधानसभा झबरेड़ा बेचने का काम किया है। दिल की गहराई से मैं उनका धन्यवाद और आभार प्रकट करता हूं। और ये दूसरी बात आपने कही है कि इतनी तैयारी तैयारी तो मैं लगभग 12 साल मुझे इस विधानसभा झबरेड़ा में हो गए, तो लगातार मेरी तैयारी रही है। 24 घंटे में हाँ अपने आमजन के, अपने साथियों के साथ में संपर्क में रहता हूँ और जनता के साथ संपर्क में रहता हूँ। उनके सुख दुख में, उनके अच्छे बुरे में मैं खड़ा रहता हूँ। उनकी समस्याओं को का निस्तारण करने के लिए मैं हर समय उनके लिए कोशिश करता हूँ। तो तैयारी तो मैं समझता हूँ निश्चित रूप से 2022 जीतने की है।
कि आप कांग्रेस से भाजपा में आए, कुछ भाजपा के लोगों में इस तरीके की, क्योंकि जो झबरेड़ा के विधायक हैं वो कह रहे हैं कि मेरा टिकट काटा गया, तो उनको मनाने, रूठने मनाने का जो सिलसिला है उसको भी मनाया जा रहा है, डैमेज कंट्रोल किया जा रहा है, क्या लगता
देखिए, जहाँ तक मनाने की बात है तो मैं समझता हूँ पहली बात तो यह है कि जब मैंने अभी एक यहाँ पर अपने सभी साथी आए हुए थे, भारतीय जनता पार्टी के संघ के भी लोग थे, भारतीय बीजेपी के कार्यकर्ता भी थे और पदाधिकारी भी थे, उन्होंने यहाँ पर एक छोटी सी एक मीटिंग आहूत की गई थी जिसमें सब लोगों ने मिलजुल करके एकजुट होकर के आह्वान किया है कि हम एकजुट होकर के भारतीय जनता पार्टी कैंडिडेट जिताने का काम करेंगे। और मैं समझता हूँ जिस तरह का एक माहौल है पूरे झबरेड़ा में, और पूरे झबरेड़ा में नहीं है, पूरे हरिद्वार में भी, और हरिद्वार में नहीं, जिस तरह से उत्तराखंड में एक माहौल बना हुआ है भारतीय जनता पार्टी का साठ पार का, निश्चित रूप से साठ पार भारतीय जनता पार्टी कर रही है और झबरेड़ा विधानसभा भी जीत करके जाएंगे यहाँ।
हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बातचीत करने के लिए। ये थे झबरेड़ा से भाजपा से जो प्रत्याशी है राजपाल, उनका कहना है कि लोगों के अंदर जो है रुझान भारतीय जनता पार्टी की ओर है। लोग जो है जो केंद्र सरकार की जो योजनाएं हैं उन योजनाओं को जिन्होंने लाभ पहुंचाया है, जिनको लाभ पहुंचा है, उन तमाम इन योजनाओं का लाभ जो है झबरेड़ा विधानसभा के लोगों को भी मिल रहा है। ऐसे में यह देखना होगा 10 मार्च को कि आखिर झबरेड़ा किसकी झोली में जाता है। अपने सहयोगी संदीप के साथ उपेंद्र सिंह राणा, नेटवर्क10 देहरादून।